Dear students, <clears throat> today we have to discuss about the Jacobean comedy <clears throat> that is Volpone. <coughs> Volpone एक जैकोबियन ड्रामा है जो जैकोबियन एज में Ben Jonson के द्वारा लिखा गया था और ये कॉमेडी है। इसका सेटअप, इस ड्रामा का सेटअप वेनिस सिटी में है और इसके जो नाम है ये इटालियन नाम है जिसका मीनिंग बीस्ट के नाम पे होता है, जानवरों के नाम पे। जैसे वॉल्पोनो का दूसरा नाम है फॉक्स, और फॉक्स बाय नेचर हम लोग जानते हैं वो कनिंग होता है, चीटर होता है, धूर्त होता है fox. Same is the case with Volpone. ये मेन कैरेक्टर है। जैकोबियन ड्रामा ये वॉल्पोने 1606 में लिखा गया था और 1607 में ये पब्लिकली ग्लोब थिएटर में डिस्प्ले हुआ था ये ड्रामा। Ben Jonson ने इस ड्रामा को अपने कॉन्टेम्प्ररीज राइटर्स के ऊपर सेटायर करने के लिए लिखा था। ये एक सेटायर है अपने कॉन्टेम्प्ररी राइटर्स के ऊपर Ben Jonson के द्वारा। अब आते हैं हम लोग कुछ मेन कैरेक्टर, इसके जो मेन कैरेक्टर्स हैं उसके ऊपर नाम बता देने से आपको शायद याद नहीं रहेगा, इसलिए मैंने इसको एक पेज पे लिख दिया है कैरेक्टर्स, आप लोग देख लीजिए। ये हैं डिफरेंट कैरेक्टर्स ऑफ वॉल्पेनो। आप लोग चाहें तो इसको लिख लीजिए ये नाम को, और इसके अनुसार हम लोग डिस्कस करेंगे। मेन कैरेक्टर है इसमें वॉल्पोने। इस वॉल्पोने के बहुत सारे सर्वेंट्स हैं, जिसमें सबसे फेवरेट उसका सर्वेंट है मोस्का, और एक सर्वेंट है नैनो, वो भी फेवरेट ही है, लेकिन मोस्का सबसे ज़्यादा फेवरेट सर्वेंट है वॉल्पोने का। वॉल्पोने एक बूढ़ा आदमी है जो बहुत ही लोभी है और उसके लोभ की कोई सीमा नहीं है। मतलब he is such a greedy man that his voluptuousness has no limitations at all. Anyway, दूसरे इसके कैरेक्टर्स हैं वॉल्टोर, जो कि प्लीडर है, एडवोकेट है वेनिस के कोर्ट में। तीसरा कैरेक्टर है कॉर्वेसियो, जो कि Volpone से भी ज़्यादा ओल्ड है। ये ठीक से सुन भी नहीं सकता है, दांत भी इसके नहीं है, लेकिन ये भी एक नंबर का छटा हुआ लोभी आदमी है। संपत्ति के लिए ये कुछ भी कर सकता है। और तीसरा है कैरेक्टर इसमें कॉर्विनो। कॉर्विनो भी लोभी आदमी है, इसको भी प्रॉपर्टी चाहिए। तो ये तीन, वॉल्टर, कॉर्वेसियो और कॉर्विनो, ये तीन विक्टिम्स हैं Volpone के द्वारा बनाए हुए, जिसको Volpone उल्लू बनाता है, बेवकूफ़ बनाता है और Volpone को बहुत मज़ा आता है उसको चीट करने में, उसको टॉर्चर करने में, इन तीनों को टॉर्चर करने में, चीट करने में Volpone को बहुत मज़ा आता है। और Volpone का उसमें साथ देता है मोस्का। <clears throat> कॉर्वेसियो को एक बेटा है जिसका नाम है बोनेरियो। कॉर्विनो को वाइफ है और उसकी वाइफ का नाम है सीलिया। ऐसा बोला जाता है कि वेनिस शहर की सबसे सुंदर लेडी है वो सीलिया। उसके बाद माइनर, तीन माइनर कैरेक्टर हैं। सर पॉलिटिक वुडबी, जिसकी वाइफ है लेडी वुडबी, और एक थर्ड कैरेक्टर है, ये ट्रैवलर है पेरेग्रीन। तो अब हम लोग ड्रामा स्टार्ट करते हैं। ये कैरेक्टर्स का इंट्रोडक्शन था। Volpone, मैंने पहले ही आपको बताया कि वो बहुत ग्रीडी मैन है, बूढ़ा आदमी है और प्रॉपर्टी के लिए वो कुछ भी कर सकता है। हुआ ऐसा, मॉस्को के साथ मिलकर के उसने एक चाल चली।
वो बोला कुछ र्यूमर ऐसा उठाओ, एक र्यूमर उठा दो कि Volpone मरने वाला है और उसके प्रॉपर्टी का कोई हकदार नहीं है, जो उसको पसंद आ जाएगा, जो उसका सबसे नज़दीक आ जाएगा, वो प्रॉपर्टी उसी को दे देगा। Volpone को ना वाइफ है ना बच्चे हैं, कोई नहीं है। He is all alone, only the servants are with him. तो मोस्का ने ये रूमर उठा दिया Volpone के बारे में कि वो मरने वाला है, उसका प्रॉपर्टी का हकदार कोई नहीं है, जो उसकी, उसके बहुत बेहद नज़दीक आ जाएगा प्रॉपर्टी उसी को मिलेगा। तो इसमें सबसे पहला नाम आया कॉर्बेसियो का। ये कॉर्बेसियो को मोस्का ने बोला कि देखो कॉर्बेसियो, तुम्हारे पास भी बहुत प्रॉपर्टी है, और रियली में कॉर्बेसियो के पास बहुत प्रॉपर्टी था भी, लेकिन इसके बाद भी उसको और प्रॉपर्टी चाहिए। <coughs> जबकि वो Volpone से ज़्यादा ओल्ड है, फिर भी उसके दिमाग में ये चल रहा है कि मैं Volpone से ज़्यादा दिन जीऊँगा, इसलिए वो नाचते नाचते प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी करते हुए वो Volpone के पास पहुंच गया उसकी सेवा करने के लिए। मोस्का ने उसको बताया कि देखो कॉर्बेसियो, तुम ऐसा करो, उसका दिल जीत लो Volpone का। कैसे? तो तुम्हारी जो प्रॉपर्टी है उस प्रॉपर्टी को तुम Volpone का नाम कर दो, तो Volpone को ये यकीन हो जाएगा कि आह, ये आदमी कितना अच्छा है, मेरे लिए अपनी प्रॉपर्टी का भी त्याग कर दिया, और तुमको तो मालूम है कि Volpone मरने वाला है, तुम जब उसका विश्वास जीत लोगे तो मरने के समय ये प्रॉपर्टी Volpone अपना प्रॉपर्टी भी और तुम्हारा प्रॉपर्टी भी वापस तुम्हारे नाम कर देगा, तो तुम डबल प्रॉपर्टी के मालिक हो जाओगे। ये आइडिया इसको बहुत अच्छा लगा, इतना अच्छा लगा कॉर्बेसियो को कि ये अपने बेटा को भी चीट करने के लिए नहीं छोड़ा, वो अपने बेटा को भी धोखा देने के लिए रेडी हो गया। उसका बेटा, जैसा मैंने बताया था आपको, बोनेरियो उसका बेटा का नाम है, अब वो बोनेरियो को भी अपने प्रॉपर्टी से बेदखल करने के लिए तैयार हो गया, क्योंकि वो सोच रहा है कि मैं अपनी प्रॉपर्टी Volpone का नाम लिख दूँगा तो Volpone मरने के समय में अपनी प्रॉपर्टी और मेरी प्रॉपर्टी दोनों ही मेरे नाम कर देगा। ठीक है, यहाँ आयरनी ये है, मज़े की बात यह है कि Volpone से ज़्यादा एज का ये आदमी है कॉर्बेसियो। कॉर्बेसियो Volpano से भी ज़्यादा उम्र का है, लेकिन फिर भी उसकी लालसा है कि Volpano पहले मरेगा और उसकी प्रॉपर्टी का हकदार मैं होऊँगा। ये बहुत अजीब तरह का थिंकिंग था उसका। कारण कि वो लोभी था और लोभ के बस में था, अपने बेटा को भी प्रॉपर्टी से वो बेदखल करना चाहता था। ठीक है, अब इधर मोस्का ने एक चाल चली। वो बोकेरियो <coughs> बोनेरियो वो बोनेरियो को भी ये बता दिया कि देखो तुम्हारा जो फादर है कॉर्बेसियो, वो तुमको अपनी प्रॉपर्टी से बेदखल करने वाला है और ये प्रॉपर्टी Volpone का नाम करेगा। अगर यकीन ना हो तो इस टाइम पे, फलाने टाइम पे तुम मेरे घर पहुँच जाओ और वहाँ देखना तुम्हारा फादर आएगा और वो प्रॉपर्टी Volpano का नाम करेगा। बहुत गुस्सा आया इसको, बोनेरियो को। ये मोस्का ने ये चाल जानबूझ करके चली थी। इसका परिणाम क्या होगा, कैसे, क्यों ये चाल चली थी, इसको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो Volpano का पहला शिकार बना कॉर्बेसियो। अब दूसरा शिकार Volpano को ये सुनने में आया कि कॉर्विनो एक आदमी है जिसकी वाइफ है सीलिया और वेनिस शहर की सबसे सुंदर लेडी है वो। अब लस्ट ऑफ पैशन उसके अंदर जगा, हर हाल में वो सीलिया को पाना चाहता था। तो मोस्का इस बात को समझ गया और मोस्का ने बोला, मालिक आप चिंता ना करें, सीलिया को मैं ले आऊँगा। उधर कॉर्विनो एक ऐसा आदमी था जो सीलिया को किसी भी कीमत पे वो बाहर और किसी से बाहर नहीं जाने देना चाहता था और किसी आदमी से मिलने भी नहीं देना चाहता था। वो हमेशा उसको स्ट्रिक्ट रेस्ट्रिक्शन में रखता था, घर के अंदर ही रखता था। उसको मनाही थी सीलिया को किसी से भी बात करने की।
इन लोगों ने उपाय ढूंढना शुरू किया। मोस्का ने आखिर एक उपाय खोज डाला। उसने क्या किया, Volpano, मोस्का और उसका एक नौकर नैनो माउंटेबैंक बनकर, माउंटेबैंक बनकर वो कॉर्विनो के घर पहुंचा। कॉर्विनो के घर के खिड़की के नीचे उसने एक मजमा लगा दिया। माउंटेबैंक बोलते हैं हकीम को, आप हिंदी में बोलते हैं ना नीम हकीम खतरे जान, वही ये तेल बेचने वाले जो सड़क के किनारे टेंट लगा करके माइक लगा करके तेल बेचते हैं उसको माउंटेबैंक बोलते हैं। और उसी माउंटेबैंक का बेस बनाकर ये Volpano, मोस्का और नैनो वहाँ पहुँच गए उसके खिड़की के नीचे और मजमा लगा दिया। ये सीलिया अपनी खिड़की के पास पहुँची और उसने वहाँ से देखना शुरू किया। उसको बहुत अच्छा लगा और वो समझ भी गई कि something is there for her. उसने अपना रुमाल खिड़की से नीचे गिरा दिया Volpano की तरफ और इस चीज़ को कॉर्विनो ने देख लिया। वो बाहर निकला और मजमा को डांट डपट के भगा दिया वहाँ से, उन लोगों को भी। सीलिया को घर के अंदर कैद कर दिया और बोला तुमको अब खिड़की के पास भी नहीं जाना है, ना तुमको चर्च जाना है, और एक चेस्टिटी बेल्ट दिया कि तुम इसको पहनोगी। दूसरा, वो जो हैंकी सीलिया ने खिड़की से गिराया था, वो हैंकी Volpano लेकर बहुत खुश हुआ। वो घर पहुंचा। अब उसका शातिर दिमाग काम करने लगा कि सीलिया को कैसे उसके घर लाना है। तो मोस्का लग गया इस काम में। बोला मालिक आप चिंता ना करें, वो आ जाएगी सीलिया। और मोस्का गया कॉर्विनो के पास। कॉर्विनो को बोला, कॉर्विनो देखो कॉर्विनो, Volpano तो मरने वाला है, बहुत बूढ़ा आदमी है और तुमको मालूम है कि वो बहुत बड़ा प्रॉपर्टी का मालिक है, उसका प्रॉपर्टी का कोई हकदार भी नहीं है। डॉक्टर बोला है कि अगर कोई यंग लेडी उसके साथ सो जाए उस बूढ़े Volpano के साथ, तो Volpano की बीमारी ठीक हो जाएगी। इसलिए तुम्हारे पास ये मौका है, वो कर तो कुछ नहीं पाएगा, अपनी वाइफ को तुम उसके पास भेज दो तो उसकी तुम्हारी वाइफ उसके साथ सो जाएगी, वो कुछ कर तो पाएगा नहीं, प्रॉपर्टी पूरा का पूरा तुम्हारा हो जाएगा। ये आइडिया इसको अच्छा लगा कॉर्विनो को। बोला गुड आइडिया, बूढ़ा आदमी है, क्या कर क्या कर सकता है वो।
वो कॉर्विनो सीलिया को लेकर अब पहुँचने वाला है Volpone के घर में। अब चलते हैं कॉर्बेसियो के पास और उसका बेटा के पास, बोनेरियो के पास। कॉर्वेसियो को भी उसने टाइम दिया था कि तुम आकर अपना प्रॉपर्टी Volpone के नाम लिख देना, और इस बात को उसने बोनेरियो को भी बोल दिया था कि यकीन ना हो तुम्हारा बाप, तुम्हारा फादर अपना प्रॉपर्टी से तुमको बेदखल करके वो प्रॉपर्टी Volpone को लिखने जा रहा है, यकीन ना हो तो तुम मेरे घर आकर के देख लो कि तेरा फादर कैसे उस प्रॉपर्टी को Volpone के नाम कर रहा है। तो बोनेरियो आ गया मोस्का के साथ Volpone के घर में, और मोस्का ने उसको एक रूम में छिपा दिया। बोला यहाँ से तुम बैठकर देखते रहना, तेरे फादर आएँगे और प्रॉपर्टी को कैसे उसको लिखेंगे और तुमको बेदखल करेंगे। वो देखना चाहता था इस चीज़ को बोनेरियो, इसलिए वो उस रूम में हुआ बैठा हुआ है, वॉच कर रहा है। गोटी उल्टा पड़ गया, मोस्का का ये गोटी, ये षड्यंत्र उल्टा पड़ गया। कॉर्वेसियो तो नहीं आया, हाँ उसके बदले कॉर्विनो और सीलिया दोनों ही पहुँच गए। अब कॉर्विनो सीलिया को बोल रहा है कि सीलिया, मैंने तुमको यहाँ पे इसलिए लाया है कि ये बूढ़ा आदमी है Volpone, इसके साथ तुम सो जाओ, कुछ तो कर नहीं पाएगा वो, प्रॉपर्टी अपने नाम हो जाएगी, वो अपने नाम, वो हमारे नाम पे ये प्रॉपर्टी कर देगा। तो सीलिया बहुत गुस्सा हुई। फाइनली ये समझ गया कॉर्विनो कि सीलिया नहीं मानेगी जब तक मैं यहाँ पे हूँ, सीलिया शायद नहीं मानेगी, इसलिए मेरे चले जाने के बाद हो सकता है सीलिया इस बात को मान जाए और प्रॉपर्टी हमको मिल जाएगा अगर वो सो जाएगी तो। अब वो कॉर्विनो वहाँ से चला गया, सीलिया अब अकेली है और रूम से वो सब देख रहा है, बोनेरियो सब कुछ देख रहा है। Volpone को ये नहीं मालूम था कि बोनेरियो भी इधर है, कोई वॉच कर रहा है। वो लस्ट ऑफ पैशन की वजह से, वो तो बीमार उमार कुछ था नहीं, वो जंप करके पहुँच गया सीलिया के पास और सीलिया को मनाने का कोशिश किया। जब सीलिया ने नहीं माना तो इस Volpone, Volpone उसका रेप करने का कोशिश किया। तो बोनेरियो सीलिया को बचाने के लिए बीच में आ गया। अब Volpone का दिमाग खराब, ये कहाँ से टपक गया।
जब वहाँ तू तू मैं मैं होने लगी तो मोस्का भी पहुँचा। मोस्का ने, मोस्का पहुँचा और बोला, भाई क्या बात है, क्यों इतना हंगामा हो रहा है? तो बोनेरियो और सीलिया ने बताया ऐसी ऐसी बात है। और उसके बाद फाइनली ये बात कोर्ट तक पहुँच गई। अब केस स्टार्ट हुआ। हाँ, इस बीच एक और कांड हो गया। जब बोनेरियो रूम के अंदर था, कॉर्विनो सीलिया को लेकर उधर आया, आने वाला था। उसी बीच एक लेडी जिसका नाम है लेडी वुडबी, वो भी पहुँच गई मोस्का के पास। वो बहुत बकबक करती थी वो लेडी। अब मोस्का सोचने लगा, अब ये लेडी तो सब कुछ को बर्बाद कर देगी, जितना मेरा षड्यंत्र रचा हुआ है वो सब कुछ बर्बाद कर देगी ये लेडी अगर यहाँ से नहीं गई तो। तो उसने झूठ बोल दिया उस लेडी वुडबी को कि अरे भाई आपका जो ये हस्बैंड है, हस्बैंड का नाम है सर पॉलिटिक वुडबी, और तेरा ये हस्बैंड सर पॉलिटिक वुडबी अभी अभी एक प्रोस्टिट्यूट के साथ चला गया है, जाओ उसको पकड़ो, खोजो, देखो। और वो वहाँ से निकली, चली गई वो लेडी वुडबी अपने हस्बैंड की तरफ, अपने हस्बैंड को खोजने के लिए कि वो किस प्रोस्टिट्यूट के साथ गया है। तो इसी बीच उसके जाने के जस्ट बाद कॉर्विनो और सीलिया वहाँ पर पहुँचे थे, जिसकी वजह से हंगामा हुआ और मामला रेप तक पहुँचा और ये केस बना। अब वेनिस के कोर्ट में ये केस स्टार्ट हुआ। केस लड़ेगा वॉल्टोर। वॉल्टोर को भी लोभ था कि Volpone का सारा प्रॉपर्टी, अगर मैं Volpone को बचा लूँगा इस केस में तो इसका सारा प्रॉपर्टी का हकदार मैं हो जाऊँगा। तो ये तीन हुए, वॉल्टोर, कॉर्वेसियो और कॉर्विनो। ये तीनों Volpone के प्रॉपर्टी को लेने के लिए अलग अलग ढंग से अपना अपना अप्रोच कर रहे थे। लेकिन तीनों में से किसी को मालूम नहीं था कि मेरे सिवा कोई और भी Volpone के प्रॉपर्टी का ट्रैप में फंसा हुआ है। वॉल्टोर का सोचना था मैं अकेला हूँ, इसका दावेदार, इसकी प्रॉपर्टी का दावेदार। कॉर्वेसियो सोचता है मैं अकेला हूँ Volpone के प्रॉपर्टी का दावेदार, और कॉर्विनो सोचता है मैं अकेला हूँ Volpone के प्रॉपर्टी का दावेदार। और इस तीनों का मजा ले रहा है Volpone और मोस्का। अब मामला जब कोर्ट में चला तो वॉल्टोर, कॉर्वेसियो, कॉर्विनो, ये तीनों के तीनों इसके Volpone के सपोर्ट में आ गए।
उन तीनों ने ये साबित करने का कोशिश किया कि बोनेरियो और सीलिया दोषी है, ये बेचारा Volpone बूढ़ा आदमी है, ये क्या किसी का रेप करेगा, इसलिए ये केस फॉल्स फॉल्स है और Volpone को फंसाने की कोशिश कर रहा है ये बोनेरियो और सीलिया। अब आप ये सोच रहे होंगे कि एक फादर है कॉर्वेसियो, वो क्यों अपने बेटा को फंसाएगा? एक हस्बैंड है कॉर्विनो, वो क्यों अपनी वाइफ को फंसाएगा? हुआ ऐसा कि मोस्का ने एक और चाल चल दी। कॉर्वेसियो को बोला कि देखो बोनेरियो को तुम डिस्पोजेज कर रहे हो प्रॉपर्टी से, इसलिए बोनेरियो तुम्हारा मर्डर कर देगा। तो कॉर्वेसियो अपने ही बेटा को रास्ता से हटाने के लिए वो Volpone का सपोर्ट कर दिया, क्योंकि एक नंबर का लॉबी था, उसको Volpone का भी प्रॉपर्टी चाहिए था, जबकि वो खुद Volpone से भी ज़्यादा ओल्ड मैन है। ये हुआ एक कारण कि एक फादर अपने बेटा के अगेंस्ट में जाकर के वो विटनेस बना कोर्ट में। अब रहा बात कॉर्विनो का। कॉर्विनो को भी प्रॉपर्टी का लालच दिया हुआ था Volpone का। मोस्का ने कॉर्विनो को बोला यही बेहतर टाइम है तुम्हारे लिए कि तुम Volpone का दिल जीत सकते हो, अगर तुम अपनी वाइफ के अगेंस्ट में विटनेस दे दोगे तो सारा का सारा प्रॉपर्टी वो तेरे नाम कर देगा। बस उसको भी लोभ हुआ और उसने कॉर्विनो ने भी बोला नहीं सीलिया दोषी है, ये बूढ़ा आदमी क्या करेगा, ये लोग जानबूझ करके फंसा रहे हैं इसको Volpone को। और रहा बात वोल्टोर, वो तो पूरा जी जान से केस को फॉल्स करने में लगा ही हुआ था। इसी बीच कोर्ट में पहुंच गई लेडी वुडबी भी और सर पॉलिटिक वुडबी, और उसके साथ एक और आदमी है जो प्रिग्रीन, वो ट्रैवलर है, वो भी उधर था। तो लेडी वुडबी को बोलता है, लेडी वुडबी को डाउट होता है कि ये जो प्रिगनर है, ये प्रिग्राइन, यही आदमी के भेष में वो प्रोस्टिट्यूट है जो मेरे हस्बैंड को फंसा रखी है। तो मोस्का बोलता है नहीं नहीं ये नहीं है, उस प्रोस्टिट्यूट को मैं जानता हूँ और अब तुमको मैं बता दूंगा उस प्रोस्टिट्यूट के बारे में, तुम्हारा हस्बैंड किस प्रोस्टिट्यूट के पीछे है। बस कंडीशन ये है कि तुम विटनेस दो कि बोनेरियो और सीलिया जानबूझ करके Volpone को फंसा रहे हैं। बस लेडी वुडबी भी ट्रैप्ड हो गई और लेडी वुडबी भी ये बात कोर्ट में बोल दी कि नहीं, बोनेरियो और सीलिया उसको Volpone को फंसा रहे हैं, ऐसा कोई भी बात नहीं है, वो एजेड आदमी है, ऐसा कुछ नहीं कर सकता है वो। कोर्ट is convinced, court को विश्वास हो गया।
जजमेंट रिजर्व रहा, फैसला अभी हुआ नहीं है, लेकिन हाँ फैसला को रिजर्व कर दिया गया। कुछ दिन के बाद फैसला आना है कोर्ट का, लेकिन Volpone को बोला कि हाँ आप फ्री हैं, आप जा सकते हैं। Volpone चला गया। तो इतने से भी इस शैतान का मन नहीं बढ़ा, वो कुछ और टॉर्चर करना चाहता था इस तीनों को। किसको? वॉल्टोर को, कॉर्वेसियो को और कॉर्विनो को। तो वो बोला मोस्का को, वोल्केनो ये Volpone ने मोस्का को बोला, देखो मोस्का, एक अफवाह उड़ाओ कि मैं मर गया, Volpone मर गया और मैं अपना सारा प्रॉपर्टी तेरे नाम लिख देता हूं। इससे क्या होगा कि वो तीनों तुम्हारे पास आएंगे, तुमसे पूछेंगे प्रॉपर्टी तुमको दे करके गया जबकि हमको देना चाहिए था, तो बहुत मज़ा आएगा। और इस तीनों को टॉर्चर, मतलब ये सैडिस्टिक था, एक नंबर का Volpone एक नंबर का सैडिस्टिक आदमी था। दूसरे को प्रॉब्लम में देख के उसको बहुत मज़ा आता था और किस तरह से वो उस तीनों को टॉर्चर करता था। वही हुआ, Volpone ने अपना प्रॉपर्टी मोस्का के नाम लिख दिया और बोला कि तुम र्यूमर उठाओ कि मोस्का मर गया। ये र्यूमर जब उठा तो ये तीनों के तीनों दौड़ते हुए पहुंचे वहाँ मोस्का के पास। अरे मोस्का, Volpone मर गया और प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम कैसे हो गया, वो तो हमारे नाम पे होना था। तो मोस्का उस तीनों से सीधे मुंह बात भी नहीं किया, जाओ जाओ हटो, कुछ इस तरह का एटीट्यूड दिखाया। ये तीनों बिल्कुल नर्वस हो गए और सरप्राइज्ड हो गए कि ये क्या हो गया, अब कोर्ट का वर्डिक्ट आने का है, हम लोग विटनेस दे दिया, कोर्ट का वर्डिक्ट आएगा और सजा होगी बोनेरियो सीलिया को। फिर ये क्या हो रहा है, वो मर गया और प्रॉपर्टी इसको लिख करके चला गया, हम लोग को बेवकूफ़ बनाया। मोस्का ने क्या किया, वो अब उसका एटीट्यूड चेंज हो गया, वो अब खुद को मालिक, मालिक तो वो हो ही गया था, प्रॉपर्टी उसके नाम लिखा गया था, तो उसको घमंड हो गया कि ये सारा प्रॉपर्टी मेरे नाम है, अब मैं क्यों देने जाऊं इस प्रॉपर्टी को Volpone के, Volpone के पास। Volpone जब ये तीनों वॉल्टर, कार्वेसियो और कॉर्विनो तीनों इसकी मौत का खबर जब सुना, Volpone की मौत का खबर सुना, तो वो तीनों के तीनों पहुंच गए मोस्का के पास पूछने के लिए। और इस बीच Volpone अपना ड्रेस हुलिया चेंज करके एक ऑफिसर के रूप में उस तीनों के पास आया और मजा लेने लगा बात का।
ठीक। जब मोस्का अपनी प्रॉपर्टी का, वो अपना प्रॉपर्टी का अब वो समझा कि हम मालिक हो गया और बॉल पेनो अब कुछ भी नहीं है, उसका सारा प्रॉपर्टी का मालिक हम हो गया, तो उसका एटीट्यूड चेंज हो गया। अब बॉल पेनो बहुत प्रॉब्लम में पड़ गया, भाई मेरा ही मेरा ही प्रॉपर्टी लेके वो मेरा मालिक बन गया। नहीं छोड़ूँगा नहीं तुमको मोस्का, मैंने तुमको अगर प्रॉपर्टी लिख करके दिया तो इसका ये मतलब नहीं कि तुम मेरा मालिक बन गया, अब तो हम भिखारी बन गया, मैं तुमको छोड़ूँगा नहीं। अब ये आज जजमेंट का डे है, कोर्ट में फैसला होने वाला है, जो कि पेंडिंग रखा गया था, रिजर्व रखा गया था फैसला को। कोर्ट में आज फैसला आने वाला है। सब पहुँचे, मोस्का भी, वॉल्टेयर भी, कॉर्वेसियो भी, कॉर्विनो भी, और इस बीच सबको मालूम था कि Volpone मर चुका है, वो भी भेष बदल करके वहाँ पहुँच गया था। कोर्ट में ही Volpone ने अपना भेष चेंज करके ओरिजिनल रूप में आ गया, बोला कि मैं Volpone हूँ, मैं जिंदा हूँ और ये सारा षड्यंत्र मेरा किया हुआ है, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ, अगर मेरा प्रॉपर्टी मेरे नाम नहीं हुआ तो मैं नहीं चाहता हूँ कि मोस्का या कोई और मेरे प्रॉपर्टी का मालिक बने, इसलिए हम तो जाएँगे सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। और कोर्ट ने सब सच्चाई जब कोर्ट को मालूम हो गया तो कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया। क्या सुनाया? वॉल्टर जो कि प्लीडर था, एडवोकेट था, उसका लाइसेंस रद्द हो गया और उसको तड़ी पार कर दिया गया, देश निकाला सजा दे दिया गया, नंबर वन। नंबर टू, कॉर्वेसियो, कॉर्वेसियो को बोला गया इमीडिएट तुम अपना प्रॉपर्टी बोनेरियो के नाम करो, और उसको तुरंत प्रॉपर्टी उसको बोनेरियो के नाम करने का ऑर्डर मिला। तीसरा, कॉर्विनो को यह ऑर्डर मिला कि तुम अपनी वाइफ सीलिया को डिवोर्स दो। ये तीन ऑर्डर ये तीनों के लिए आया, वॉल्टर के लिए, कॉर्वेसियो के, कॉर्वेसियो के लिए और कॉर्विनो के लिए। ठीक है। मोस्का को ताउम्र जेल की सजा मिली, पूरी उम्र जेल की सजा मिली और उसको कोड़े भी लगाए गए, पब्लिकली ह्यूमिलिएट भी किया गया इन लोगों को। और Volpone को चूंकि ये मेन षड्यंत्रकारी था, प्लॉटर था, कॉन्स्पिरेटर था, हर चीज का रूट ऑफ ऑल इविल्स था, तो इसको कैपिटल पनिशमेंट मिला। कैपिटल पनिशमेंट मीन्स फांसी की सजा। और फिर ये ड्रामा यहीं पे खत्म हुआ। ये था Volpone. ओके, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट एपिसोड के साथ। Thank you very much.